प्रश्न सात, एक प्रदत्त बिंदु जो केंद्र नहीं है से किसी वृत्त के कितने व्यास गुजर सकते हैं? तो पहले हम एक वृत्त बना लेते हैं यहाँ पे इस तरह से। तो कह रहा है कि एक प्रदत्त बिंदु जो केंद्र नहीं है, देखिए यहाँ पे केंद्र है, मान लीजिए इस वृत्त का यहाँ पे केंद्र है। अब कह रहा है एक प्रदत्त बिंदु जो केंद्र नहीं है, मान लीजिए यहाँ पे कोई बिंदु है, कहीं पे कहीं पे कोई बिंदु हम ले लेंगे, ठीक है। मान लीजिए यहाँ पे हम एक बिंदु ले लेते हैं। तो एक प्रदत्त बिंदु जो केंद्र नहीं है से किसी वृत्त के कितने व्यास गुजर सकते हैं? तो व्यास क्या होता है? जो केंद्र से होकर के गुजरता है। तो देखिए इसको हम व्यास कहेंगे, इसको व्यास कहेंगे, ठीक है। जो केंद्र से यानी सबसे बड़ी जीवा को व्यास कहते हैं, यानी जो केंद्र से होकर के गुजरता है रेखाखंड और वृत्त के परिधि पे दोनों तरफ रहता है, उसको क्या कहते हैं? व्यास। तो सबसे बड़ी जीवा होता है व्यास। देखिए ये सबसे बड़ी जीवा है क्योंकि और जो जीवा बनेगा वो इससे छोटा होगा, ठीक है। मान लीजिए यहाँ पे कोई जीवा बनाते हैं तो इससे तो छोटा ही होगा, यानी सबसे बड़ी जीवा को क्या कहते हैं? व्यास। तो व्यास जो होगा वह एक ही गुजर सकता है इस बिंदु से। तो कह रहा है कि एक प्रदत्त बिंदु जो केंद्र नहीं है से किसी वृत्त के कितने व्यास गुजर सकते हैं? तो एक व्यास गुजरेगा इस बिंदु से, ठीक है। ये जो बिंदु है यहाँ पे, इस बिंदु से एक ही व्यास गुजरेगा क्योंकि व्यास हमेशा केंद्र से होकर के गुजरता है, तो एक ही व्यास गुजरेगा इस बिंदु से। तो इसका उत्तर में हम क्या लिखेंगे? तो इसका उत्तर में हम लिखेंगे एक और केवल एक, एक और केवल एक, यानी केंद्र को छोड़ करके जो बिंदु दिया हुआ है उस बिंदु से एक व्यास ही गुजर सकता है सिर्फ। प्रश्न आठ, किसी वृत्त में PQ और RS दो जीवाएं हैं जिस जिनकी O से दूरियां बराबर हैं। यदि PQ बराबर चार सेंटीमीटर तो RS की लंबाई बताएं। ठीक है, उसके बाद ही समझ में आएगा।
इस तरह से एक वृत्त बना लेंगे। तो कह रहा है कि किसी वृत्त में पी क्यू और आर एस दो जीवाएँ हैं। देखिए तो मान लेते हैं यहाँ पे है पी क्यू, ये हो गया पी क्यू और यहाँ पे हो गया आर एस, आर एस ये जीवा होता है, ठीक है। तो पी क्यू और आर एस क्या है, दो जीवाएँ हैं जिनकी ओ से दूरियाँ बराबर हैं। अब देखिए इस वृत्त का जो केंद्र है वो ओ है, ठीक है, इस वृत्त का केंद्र क्या है, ओ है। तो कह रहा है कि जिसकी वृत्त से जिनकी ओ से दूरियाँ बराबर हैं। देखिए अभी यहाँ पे एक रेखा खींच देंगे तो ओ से दूरियाँ क्या है, बराबर है, ठीक है। तो मान लेते हैं यहाँ पे एम लिख, ओ एम और यहाँ पे एन लिख लेते हैं। तो ओ एम और ओ एन क्या है, बराबर है, क्योंकि कह रहा है कि दोनों जो जीवा है उसकी ओ से यानी केंद्र से दूरी क्या है, बराबर है। तो ओ एम और ओ एन बराबर हो जाएगा, यानी ओ एन और ओ एम बराबर होगा, ठीक है, दिया हुआ है। यदि पी क्यू बराबर, यदि पी क्यू कितना दिया हुआ है, चार सेंटीमीटर, पी क्यू कितना है, चार सेंटीमीटर, ठीक है, पी क्यू है चार सेंटीमीटर, पी क्यू देखिए ये, ये पी क्यू है, तो पी क्यू जब चार सेंटीमीटर है तो आर एस की लंबाई बताना है हमको, किसका लंबाई बताना है, आर एस का। तो लिखेंगे चूंकि वृत्त के केंद्र से, तो यहाँ पे हम लिखेंगे चूंकि वृत्त के केंद्र से बराबर दूरी पर स्थित जीवा आपस में बराबर होती है। तो देखिए यहाँ पे क्या कह रहा है कि दोनों जीवा जो है केंद्र से बराबर दूरी पर है, ठीक है। तो जब वृत्त के केंद्र से बराबर दूरी पर जो जीवा होगा वो आपस में क्या होगा, बराबर होगा, यानी पी क्यू और आर एस बराबर होगा। तो यहाँ पे लिखेंगे अतः पी क्यू बराबर आर एस बराबर चार सेंटीमीटर, यानी पी क्यू चार सेंटीमीटर दिया हुआ है तो आर एस भी चार सेंटीमीटर होगा, क्योंकि दोनों जीवा जो है, देखिए पी क्यू और आर एस जो जीवा है, ये दोनों जीवा केंद्र से बराबर दूरी पर है। इसका मतलब पी क्यू जब चार सेंटीमीटर है तो आर एस भी चार सेंटीमीटर होगा। तो पी क्यू और आर एस दोनों बराबर होगा, जो कि चार सेंटीमीटर होगा दोनों। यानी पी क्यू जब चार सेंटीमीटर है तो आर एस भी चार सेंटीमीटर होगा। प्रश्न नौ, ए बी और सी डी वृत्त की दो जीवाएँ हैं, यदि केंद्र से प्रत्येक की दूरी चार सेंटीमीटर हो तो क्या ए बी बराबर सी डी? तो यहाँ पे पहले हम एक वृत्त बना लेते हैं। तो ए बी और सी डी वृत्त की दो जीवाएँ हैं, देखिए ए बी और सी डी, तो मान लेते हैं यहाँ पे है ए और यहाँ पे है बी, जीवा हो गया। देखिए ए बी को अगर एक रेखाखंड से मिला दिए तो ए बी क्या हो गया, ए बी जो रेखाखंड है ये हो गया जीवा। तो कह रहा है कि ए बी और सी डी वृत्त की दो जीवाएँ हैं। अब यहाँ पे हम सी डी बना लेते हैं, ये हो गया सी डी। तो ए बी और सी डी वृत्त की दो जीवाएँ हैं। यदि केंद्र से प्रत्येक की दूरी, अब देखिए केंद्र, तो केंद्र हो गया ये, यहाँ पे मान लेते हैं ओ, इस वृत्त के केंद्र को ओ कहते हैं, ठीक है। तो इस वृत्त के केंद्र को ओ मान लेते हैं। तो कह रहा है यदि केंद्र से प्रत्येक की दूरी, केंद्र से दोनों जीवा की जो दूरी है वो कितना है, चार सेंटीमीटर है। तो यहाँ पे हम लिखेंगे चार सेंटीमीटर, चार सेंटीमीटर, और ये भी चार सेंटीमीटर है, ठीक है। तो इधर भी लिख देते हैं चार सेंटीमीटर। तो यहाँ पे मान लेते हैं एम दे दिए और यहाँ पे एन, तो ओ यहाँ पे ओ है, ठीक है। तो ओ एम कितना है, चार सेंटीमीटर, और ओ एन भी चार सेंटीमीटर है। तो कह रहा है कि दोनों जो जीवा है वृत्त के केंद्र से चार सेंटीमीटर की दूरी पर है। तो वृत्त के केंद्र से ये जीवा सी डी जो है चार सेंटीमीटर की दूरी पर है और ए बी जो जीवा है वृत्त के केंद्र ओ से चार सेंटीमीटर की दूरी पर है, यानी दोनों जीवा वृत्त के केंद्र से बराबर दूरी पर है।
तो क्या ए बी बराबर सी डी होगा, यानी ए बी और सी डी बराबर हो जाएगा। तो लिखेंगे चूंकि वृत्त के केंद्र से वृत्त के केंद्र से बराबर दूरी पर स्थित जीवा आपस में बराबर होती है। तो वृत्त के केंद्र से बराबर दूरी पर जो जीवा है वह आपस में भी बराबर होती है। तो इसका उत्तर लिखेंगे, अतः ए बी बराबर सी डी, यानी ए बी और सी डी क्या होगा, बराबर होगा। तो इसका उत्तर हाँ होगा। तो इसका उत्तर हम लिख देंगे, इसका उत्तर में क्या लिखेंगे, हाँ। तो कह रहा है तो क्या ए बी बराबर सी डी, तो इसका उत्तर हाँ आएगा कि ए बी जो होगा यानी दोनों जीवा आपस में बराबर होगा।